हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे और आने वाले त्योहारों के उत्साह में होंगे। सो सबसे पहले जो आ रहा है अब तुरंत ही जो है करवा चौथ। सो karwachauth की बात मैं आपसे करूंगी और इसी के साथ हम अपने वीडियो को आज शुरू करेंगे। तो मैं अनु आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे इस चैनल Brijraj Creations में, जहाँ मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मेरी सरगी। तो karwachauth की मेरी सरगी तो आ चुकी है, मेरा ड्रेस भी हो चुका है तैयार बिल्कुल। बस वही छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, आप लोगों को दिखा रही हूँ। सो आइए फ्रेंड्स देखते हैं कि मेरी ड्रेस क्या है इस बार की, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा हैवी तो मैं इस बार नहीं पहन पाऊँगी क्योंकि माही बिल्कुल गोद की हैं, तो बहुत ज़्यादा हैवी तो मैं नहीं पहन पाऊँगी। तो जो भी है देखते हैं, आइए। सो जी फ्रेंड्स, ये है मेरी karwachauth की ड्रेस। इस तरह से कुछ जो है मेरी ड्रेस है, टील ब्लू कलर में। बिल्कुल सिंपल सी ड्रेस इस बार मैंने ली है। हालांकि जैसे आप जानते हैं कि मुझे सजने संवरने का बहुत शौक है, अच्छे कपड़े, अच्छे डेक्ड अप कपड़े पहनने का बहुत शौक है, लेकिन इस बार थोड़ा सा सिंपल ही सही। तो ये है मेरा ड्रेस karwachauth का। ये मेरा karwachauth का ड्रेस है, एकदम ही सिंपल सा, सिर्फ साइड पैनल में इसमें काम है। और इसके साथ है ये इसका प्लाजो है, जिसके ऊपर इसी तरीके से गोल्डन फॉइल पे जो है काम है पूरा, पूरे प्लाजो पे इसी तरह का काम है। ये इसका बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा दुपट्टा है, चारों तरफ में इस तरह से घुंघरू वाली टैसल्स इसमें लगी हुई हैं और इसके ऊपर पूरा जो है गोटा पत्ती का या डोरिया का जो भी कहा जाता है वो काम है इसके ऊपर। और इसी के साथ है मैचिंग की मेरी चूड़ियाँ। तो इस तरीके से चूड़ियों का भी बहुत शौक है, पर इस बार मुझे को बहुत कम जो है मैं पहनूंगी चूड़ी भी। तो ये हो गई मेरी चूड़ियाँ। तो अब मेरे मायके से क्या-क्या आया है मेरी सरगी में, तो ये मैंने लाया है, ये मेरे मायके से नहीं आया। तो सबसे पहले आई है ये करवा माता की जो फोटो या फ्रेम इस तरह का मिलता है, ये फ्रेम आया है। इसमें पूरी इधर ऊपर में जो प्रार्थना होती है वो और नीचे जो कथा होती है पूरी वो कथा लिखी हुई है। ये फ्रेम है जिसमें ये चांद तारे बने हुए हैं, करवा माता की फोटो है बीच में, यहाँ सूर्य भगवान है, यहाँ पर, अ, सात भाई भाभियाँ, यहाँ पर वीरोकुड़ी जिसकी कहानी है, गणेश जी और करवा वाला, सब इस तरीके से ये फोटो बनी हुई है। खैर ये सब फोटो आपके पास भी होगी ही, आप सब जानते ही होंगे इस फोटो के बारे में।
फिर सेकंड है चूड़ियाँ। तो हरी लाल जो है चूड़ियाँ आती हैं तो ये हरी चूड़ियाँ आई हैं मेरी। पूरा डब्बा है हरी चूड़ियों का इस तरह से। तो ये चूड़ियाँ मैं पहले पहनूँगी, उसके बाद मैं वो वाली चूड़ियाँ चढ़ाऊँगी जो दूसरी ड्रेस के साथ मैचिंग की हैं। उसके बाद श्रृंगार का सामान थोड़ा सा आता है तो ये है एक ये लाइनर है, ये मस्कारा है तो ये आया है। तो मुझे इस बार मतलब ये था कि बहुत ज़्यादा कुछ करने मिलेगा नहीं, इसलिए बेसिक सी ही चीज़ें मैंने मंगवाई थी। लाल रिबन आता है तो लाल रिबन तो अभी कोई नहीं लगाता, इसलिए मैंने लाल ये रबर बैंड मंगाया है। फिर एक है ये नेल पेंट, साथ ही दो लिपस्टिक्स हैं, एक ये मेरे ड्रेस के साथ के लिए है और एक ये रेड है। फिर एक मेहंदी का कोन है, सिंदूर और कुछ बिंदी के पत्ते हैं। और ये है मेरी पूजा की थाली। तो इस तरीके से जो है आई है मेरी सरगी इस बार। जो भी चीज़ें मैं इजीली यूज़ कर लूँगी वही चीज़ें मैंने मंगवाई, क्योंकि बहुत ज़्यादा मंगवा के सब जमा करने वाला मतलब हो जाता है। तो ये रही मेरी सरगी। और फ्रेंड्स, इसके अलावा जो चीज़ें आती हैं वो होती हैं, वो बेसिकली आपकी सास देती है आपको, मीठी मट्ठी, फीकी मट्ठी, नम फीकी मट्ठी होती है या नमकीन मट्ठी होती है, साथ में मीठी मट्ठी होती है, कुछ ड्राई फ्रूट्स होते हैं, बर्फ़ी होती है या कोई मिठाई होती है। तो ये फ्रूट्स होते हैं। तो ये बेसिकली सारी वो चीज़ें होती हैं जो आप सुबह सरगी में खाते हैं। कई जगह पर इस तरीके से भी होता है जहाँ पर सुबह मुंह जूठा नहीं किया जाता, बट हमारे यहाँ सुबह सरगी खाई जाती है और उन सब चीज़ों से खाई जाती है जो सास आपकी जो है वो सामान भेजती हैं, उन चीज़ों से मुंह जूठा किया जाता है, व्रत शुरू किया जाता है। तो हमारे यहाँ बेसिकली यही होता है। ये करवा चौथ का वीडियो मैं पिछले साल भी मैंने बनाया था, मैं अपलोड, मैंने अपलोड किया था, पर एक बार इस बार फिर से एक बार फ्रेश बना देती हूँ कि किस तरह से क्या है। तो सुबह हमारे यहाँ जैसे मैं सुबह चार बजे उठती हूँ सरगी खाने और मेरे हस्बैंड मेरे साथ उठते हैं। इस बार तो शायद माही भी उठेंगी क्योंकि माही सुबह चार बजे एक बार उठती हैं, पूरी रात सोती हैं, सुबह चार बजे एक बार उठती हैं, उसके बाद साढ़े सात पौने आठ के करीब ये उठ जाती हैं। सो चार बजे जो होती है सरगी, उसमें सात चीज़ें आपको खानी होती हैं, पाँच या सात होनी चाहिए। सो, मैं क्या करती हूँ, मैं लेती हूँ पराठा सुबह। हालाँकि बहुत ज़्यादा खाया नहीं जाता है, लेकिन जो सुबह आप सरगी खाते हैं उसका आधार बहुत रहता है पूरे दिन में। तो मैं लेती हूँ एक पराठा। उसके बाद रात में जो भी सब्जी बनी होती है उसको मैं थोड़ा सा सिर्फ पराठे के साथ खाने के लिए उसको थोड़ा सा मैं अपने लिए अलग से, मतलब सर्व करने से पहले अलग मैं उसको साफ हाथ से निकाल देती हूँ अपने लिए। तो ये हो गई दो चीज़ें। और अगर सब्जी नहीं है तो पराठे पे बटर, तो दो चीज़ें हो गई। फिर उसके बाद दो तीन पीस मैं ले लेती हूँ किशमिश, फिर बादाम, साथ में होती है मेरे पास मिठाई, ये हो गई पाँच। फिर होते हैं अंगूर। तो ग्रेप्स खाना बहुत अच्छा माना गया है, वो साइंटिफिक तरीक मतलब साइंटिफिक रीज़न उसका ये है कि आप ग्रेप्स खाते हैं तो ग्रेप्स से बहुत ज़्यादा देर तक जो है आपके अंदर काफ़ी ये रहता है, उसे प्यास नहीं लगती है ग्रेप्स खाने से, मेजरली प्यास नहीं लगती है। तो ग्रेप्स मैं खाती हूँ और उसके साथ चाय होती है, पानी होता है, तो ऐसे करके मेरी सात चीज़ें हो जाती हैं। फिर भी मैं बार बार गिनती रहती हूँ, सात हो गई, सात हो गई। तो इस तरीके से मैं लेती हूँ सात चीज़ें। उसके बाद पानी का ग्लास और बॉटल लेके मैं बैठ जाती हूँ अपनी बालकनी में। जब तक मुझे आखिरी तारा दिखता है, आकाश में अंधेरा दिखता है, तब तक मैं पानी पीती रहती हूँ। उसके बाद जैसे ही एक बार लगा कि बस अब सारे तारे भी छुप गए हैं, चंद्रमा भी छुप गया, उसके बाद मैं पानी छोड़ देती हूँ, पानी नहीं पीती हूँ। इसी तरीके से मैं शुरू करती हूँ अपना करवा चौथ का व्रत। उसके बाद जो भी रेगुलर पूजा वगैरह होती है घर में, सब कुछ होता है, वो सारा करके अपना सच संवर के हमारी, इस बार तो नहीं होगा, नहीं पिछली बार हम लोगों ने किया था, सारी जो लेडीज़ पलटन थी, हम लोग एक दूसरे के पास बैठते हैं, बातें बातें करते हैं, तो मेजरली ये होता है कि उससे आपको भूख प्यास से ध्यान हट जाता है। उसके बाद चार बजे होती है कथा, जो कि करवा चौथ की कथा होती है, पूजा होती है। वो पूजा हम करते हैं चार बजे। और जैसे मेरी जो बड़ी हैं घर पे, नानी मेरी सबसे बड़ी हैं, तो उन्होंने मुझे ये छूट दे दी है कि बेटा अगर बहुत ज़्यादा ना कर पाओ तो शाम की कथा सुन के पानी पी लो एक बार को, एक बार पानी पी लो, चाय एक बार पी लो, और उसके बाद फिर आगे व्रत को वैसे मतलब खाना या अनाज कुछ भी नहीं छूना है, चाय पी सकते हैं, पानी पी सकते हैं, और उसके बाद आगे कंटिन्यू करो, क्योंकि अपनी तबीयत को बिगाड़ के कोई भी चीज़ करना सही नहीं है। इसी तरीके से जो हम लोग हरतालिका तीज का व्रत करते हैं, उसमें भी मेरी सासू मॉम जो है वो मुझे सब कुछ ये कर दिया है उन्होंने कि चाय, पानी और फल, ये चीज़ें आप खा सकते हो, आप फलाहार करो, क्योंकि आजकल के लोगों में उतनी कैपेसिटी नहीं है कि आप इतना फास्ट कैरी करें। जो मैं देख रही हूँ आजकल की यंग जनरेशन जो है, जिनमें मैं देख रही हूँ, शौक शौक में तो बहुत कुछ कर देते हैं, दूसरे दिन पड़े रहते हैं।
तो वो चीज़ें मत कीजिए। अपने आप को हार्म करके कोई भी चीज़ करने से कुछ नहीं होगा। तो ठीक है, जितना हो पाता है मैं भी उतने हिसाब से करती हूँ, लेकिन इस साल जैसे माही बहुत छोटी हैं और मुझ पर डिपेंडेंट हैं काफ़ी तरह से तो इस साल के लिए तो सभी लोगों ने मुझे व्रत के लिए मना किया हुआ है कि बेटा आप कोई व्रत नहीं करोगे, आप सिर्फ़ करवा चौथ की पूजा करोगे। तो अगर आपके बड़े आपको परमिशन दे देते हैं, आपके बड़े अगर एक बार मुँह से निकाल देते हैं कि बेटा ये चीज़ खा लो या ये चीज़ पी लो, कोई बात नहीं तो उनकी बात को मान रख के वो चीज़ एक बार को कर लेनी चाहिए, क्योंकि कल को बाय चांस अगर नहीं हिम्मत बन पड़ी, नहीं आप व्रत कर सके तो एक बार बड़ों के बोले हुए जो छूट मिल जाती है, वो आप दोबारा यूज़ कर सकते हैं वो चीज़, उस तरीके से दोबारा चीज़ें की जा सकती हैं। तो यही था करवा चौथ से रिलेटेड एक छोटा सा व्लॉग, जिसमें मैंने आपको दिखा दिया कि मैं करवा चौथ पे क्या पहन रही हूँ, मेरी सरगी क्या आई है, मैं सरगी कब खाती हूँ, कैसे खाती हूँ, क्या खाती हूँ वो। तो ये सरगी, ये करवा चौथ का व्रत और पूजा का तरीका ये मेरा है, हमारे घर का है जो हम फॉलो करते हैं। आप लोग किस तरीके से पूजा करते हैं, क्या करते हैं, कैसे सरगी खाते हैं, मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स का वेट करूँगी। और अभी तो करवा चौथ में टाइम है, मट्ठी वगैरह, बर्फ़ी वगैरह जो मैं घर में बनाऊँगी, उसका मैं वीडियो डालूँगी। हो सकता है कि काफ़ी लेट हो जाए वो वीडियो मिलने में, लेकिन चीज़ ये है कि मुझे अभी पैकिंग वगैरह सब कुछ साथ में लगा हुआ है तो मुझे उतना टाइम नहीं मिल रहा है बीच में बनाने का। तो लेकिन बनाऊँगी ज़रूर, वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगी, ताकि हो सकता है कि वो वीडियो या वो रेसिपी आपको दिवाली में काम आ जाए, क्योंकि दिवाली में भी गेस्टिंग होती है थोड़ी बहुत, तो आस पड़ोस के लोग तो आ ही जाते हैं, तो कुछ ना कुछ तो सर्व करने के लिए चाहिए। तो जी फ्रेंड्स, आज का वीडियो मेरा इतना ही था। मैंने दिखा दी अपनी ड्रेस, बता दी अपनी सरगी और सरगी का तरीका। सो अब मैं लेती हूँ आपसे विदा, आपसे अगले वीडियो में जल्दी मिलूंगी। राधे राधे।